class 10th में इस समय काफी ज़्यादा confusion है बच्चों को लेके कि upstream downstream सब्सलिवस में है या नहीं है अब आप सिंपल से बात है upstream downstream हां मैं मैं मानतो तुम्हारा school में मना किया गया होगा लेकिन पूरी जानगारी तो ले लो तो Chapter 3 पर भी UpEastream Downstream में और Chapter 4 में भी UpEastream Downstream है अब जो Reducional Part है 3.6 जो हुआ करता था वहाँ पर जो Question थे जो भी UpEastream Downstream वाला जो Question है वो आपके Exam में आएंगे और इसका Proof का है भाई इसका Proof है CVHC ने अपने Sample Paper में इसके उपर Question ले रखा है तो भाईया अपेश्चिम डाउनचिम डिलेट नहीं है इसको छोड़ मत देना वरना जो है तुम्हारे मार्स कर जाएंगे ऐसी और जानकारी वीडियो के लिए चैनल को सबस्कार कर लो क्यूंकि क्लास 10 से रिटेट सारे क्वालिटी कंटेंट इस चैनल पर मिलते रहते हैं थैंक यू सो मुझ वाचिंग यारे कृष्णा